दोस्तों, पिछले ही video में मैंने overdraft के बारे में पूरा डिटेल से आप लोगों को बता दिया है कि overdraft क्या होता है, overdraft कैसे मिलता है, overdraft कहाँ से बनता है, overdraft पे कितना इंटरेस्ट लगता है, यानी overdraft के बारे में पूरा डिटेल से मैंने पिछले video में बता दिया है। और आज की इस video में हम लोग yono sbi के ज़रिए अपने FD account के ऊपर overdraft बनाना सीखेंगे तथा overdraft के पैसे को कैसे यूज करते हैं उसके बारे में भी इसी video में देखेंगे। और overdraft के पैसे को विड्रा करने के बाद जब भी आपके पास पैसे हो जाएं तो उसे वापस से overdraft में कैसे डिपॉजिट करेंगे इसके बारे में भी आज की इस video में हम लोग देखेंगे। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों, subscribe कीजिए हमारे चैनल को और साथ ही बेल आइकन दबाइए ताकि आपको हमारे लेटेस्ट technology video के नोटिफिकेशन मिलते रहें सबसे पहले।
दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले हम अपने मोबाइल के अंदर योनो एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे और उसमें एम पिन डालकर लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पर मैं योनो एप्लीकेशन में लॉगिन हो चुका हूँ। वैसे तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए हैं, लेकिन यहाँ पहले नंबर पे एक ऑप्शन है अकाउंट्स। हम इस अकाउंट में क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमारा सेविंग अकाउंट नंबर शो होगा और इसके बगल में अकाउंट का बैलेंस शो होगा। चलिए माई डिपॉजिट पे हम क्लिक करते हैं। तो देखिए, हमने यहाँ पर एक FD account create किया है जो कि बीस हज़ार रुपये का है और इस पर जो इंटरेस्ट रेट है वह है फाइव परसेंट। अभी हमें अपने इसी बीस हज़ार के FD के ऊपर overdraft बनाना है, तो इसके लिए हम इस FD के ऊपर एक बार क्लिक करेंगे तो हमारे इस FD का पूरा डिटेल यहाँ पे शो हो जाएगा। अब यहाँ नीचे में देखिए दो ऑप्शन दिया है, जहाँ पे पहला ऑप्शन है क्लोज फिक्स्ड डिपॉजिट। इस पर क्लिक करके हम अपने इस FD account को पूरी तरह से क्लोज कर सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन है avail overdraft. तो हमें अपने इस FD पे overdraft बनाने के लिए यहाँ जो नीचे लिखा है avail overdraft, इस पे हमें क्लिक करना है। देखिए इस तरीके से यहाँ पे एक बार रिव्यू दिखाया जाएगा कि हमारे बीस हज़ार रुपये के FD के ऊपर कितने का overdraft लिमिट बनेगा। हमारा बीस हज़ार रुपये का FD है तो बीस हज़ार रुपये के FD पे अट्ठारह हज़ार रुपये का overdraft लिमिट बनेगा और इस पर जो एनुअल इंटरेस्ट लगेगा वो सिक्स परसेंट का लगेगा, यानी FD पे हमें पाँच परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा। और यदि हम FD के ऊपर overdraft बनाते हैं तो हमें इसमें छः परसेंट का ब्याज देना पड़ेगा। और ये जो हमारा overdraft बनेगा वो हमारे FD account के मैच्योरिटी के साथ ही ख़त्म हो जाएगा। ये जो हम overdraft बनाएंगे हमारे इसी बैंक अकाउंट के साथ लिंक रहेगा। तो यहाँ से पूरा रिव्यू चेक करने के बाद यहाँ नीचे में इसका टर्म्स एंड कंडीशन है, तो इस चौकोर बॉक्स में हमें टिक मार्क कर देना है। उसके बाद सबसे नीचे लिखा है कंफर्म, तो हम कंफर्म पे क्लिक कर देंगे।
तो हमारे बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ इंटर ओटीपी में डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद नीचे लिखा है नेक्स्ट, तो हम यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। ओटीपी डालकर जैसे हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो हमारे इस एफडी के ऊपर overdraft बन के तैयार हो जाएगा। यहाँ पे रिक्वेस्ट नंबर दिया हुआ है, हैज़ बीन क्रिएटेड सक्सेसफुल। अब चलिए यहाँ से हम ओके कर देते हैं। हमने अपने इस एफडी अकाउंट पे overdraft क्रिएट कर लिया है। अब चलिए चेक कर लेते हैं कि हमारा overdraft कहाँ पे है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ देखिए लिखा है माई बैलेंस, इस पे हमें क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ जो माई बैलेंस में शो हो रहा है उन्नीस हज़ार तीन सौ उनचास रुपया, जो कि पहले केवल था तेरह सौ उनचास रुपया। पहले केवल यहाँ पे एक सेविंग अकाउंट शो हो रहा था, अभी यहाँ पर एक और अकाउंट शो हो रहा है जो कि है overdraft अकाउंट, उसकी लिमिट है अट्ठारह हज़ार रुपये। हमने यहाँ पर अपने एफडी अकाउंट के ऊपर overdraft तो बना लिया है, लेकिन इस overdraft के पैसे को यूज करने के लिए यानी विड्रा करने के लिए हमें 24 घंटे का टाइम लगेगा। यदि आप कोशिश करेंगे कि overdraft बनाने के बाद तुरंत ही overdraft के पैसे को विड्रा करने की या फिर ट्रांसफ़र करने की, तो वो नहीं होगा। मैंने जब overdraft बनाया था तो उसी टाइम मैंने अपने overdraft के पैसे को सेविंग अकाउंट में ट्रांसफ़र करने की कोशिश किया तो इस तरह का मैसेज शो हो रहा था। तो इस बात का आपको भी ध्यान देना है। तो अपने ओडी अकाउंट यानी overdraft अकाउंट से अपने सेविंग अकाउंट में कैसे पैसा ट्रांसफ़र करना है, चलिए देख लेते हैं। तो इसके लिए यहाँ लिखा है योनो पे, इसमें हम क्लिक करेंगे। यहाँ लिखा है बैंक अकाउंट, इसमें क्लिक करेंगे। यहाँ पे दो ऑप्शन है, अदर अकाउंट्स, ऑन अकाउंट। हमने जो overdraft अकाउंट क्रिएट किया है वो हमारे ऑन अकाउंट में आएगा, इसलिए हम ऑन अकाउंट पे क्लिक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे दो अकाउंट शो हो रहे हैं, पहला है सेविंग अकाउंट जो कि यहाँ पे है, दूसरा है पर्सनल लोन जो कि overdraft अकाउंट है। तो हमें अपने इस overdraft अकाउंट से इस सेविंग अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करना है। तो यहाँ पर हम अपने इस सेविंग अकाउंट को सिलेक्ट करेंगे। पेइंग टू में ये है हमारा saving account number, paying from में ये हमारा ओडी अकाउंट यानी overdraft अकाउंट, जिसका अकाउंट बैलेंस हो रहा है अट्ठारह हज़ार। हम चाहें तो यहाँ से पूरा पैसा यानी अट्ठारह हज़ार रुपये अपने इस सेविंग अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लेकिन मैं आप लोगों को केवल दिखाने के लिए एक हज़ार रुपये ट्रांसफ़र कर लेता हूँ। देखिए हमने यहाँ पर एक हज़ार लिख दिया। आपके ओडी अकाउंट में जितना भी बैलेंस होगा उस बैलेंस के मुताबिक यहाँ पे आप अमाउंट डाल सकते हैं।
यहाँ पर एक बात और आपको ध्यान देना है कि आपके overdraft अकाउंट का जो भी बैलेंस होगा उनमें से जितना अमाउंट आप यूज करेंगे केवल उसी अमाउंट के ऊपर इंटरेस्ट लगेगा। नीचे लिखा है रिमार्क, रिमार्क में आप कुछ भी लिख सकते हैं। मैं लिख देता हूँ ओडी ट्रांसफ़र। उसके बाद सबसे नीचे लिखा है नेक्स्ट, तो यहाँ से हम नेक्स्ट कर देंगे। अब यहाँ पे एक बार रिव्यू दिखाया जाएगा, हमारे इस ओडी अकाउंट से हमारे सेविंग अकाउंट पर पैसे ट्रांसफ़र होंगे, कितना, एक हज़ार रुपया, चार्जेज है जीरो, ये है रिमार्क। सबसे नीचे लिखा है कन्फर्म, तो हम कन्फर्म पे क्लिक कर देंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, जैसे ही मैंने कन्फर्म पे क्लिक किया तो हमारे overdraft से हमारे सेविंग अकाउंट में एक हज़ार रुपया सक्सेसफुली ट्रांसफ़र हो चुका है। यहाँ लिखा है ट्रांजेक्शन इज सक्सेसफुल. अब चलिए यहाँ से ओके करते हैं और बैक करके देखते हैं कि हमने जो overdraft से अपने सेविंग अकाउंट में एक हज़ार रुपये ट्रांसफ़र किया है वो ट्रांसफ़र हुआ है या फिर नहीं। बैक करेंगे और फिर से हम अकाउंट्स में क्लिक करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि हमारे सेविंग अकाउंट का अकाउंट बैलेंस अट्ठाईस सौ उनचास कैसे शो हो रहा है और अपने इस overdraft का बैलेंस सोलह हज़ार पाँच सौ क्यों शो हो रहा है, जबकि मैंने केवल एक ही हज़ार ट्रांसफ़र किया था। तो यहाँ पे सत्रह हज़ार होना चाहिए और यहाँ पे होना चाहिए था तेईस सौ उनचास रुपया। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि ऐसा क्यों है। यहाँ बगल में एक तीर है, इस पर हम क्लिक करेंगे तो देखिए ये है हमारा overdraft अकाउंट और आज हमने अपने इस overdraft से एक हज़ार रुपये अपने सेविंग अकाउंट में ट्रांसफ़र किया है। जब मैं video रिकॉर्ड कर रहा हूँ इससे पहले ही मैंने ट्रांसफ़र करके चेक कर लिया था कि ट्रांसफ़र हो रहा है कि नहीं। देखिए यहाँ पे एक हज़ार रुपये मैंने अपने overdraft से सेविंग अकाउंट में ट्रांसफ़र किया था और वापस से हमने अपने सेविंग अकाउंट से पाँच सौ रुपये overdraft में डिपॉजिट कर दिया था, इसीलिए इसका पाँच सौ रुपये बैलेंस जो है माइनस हो रहा है। और दोबारा से जब हम video रिकॉर्ड कर रहे हैं तो एक हज़ार रुपये हमने अपने overdraft से अपने सेविंग अकाउंट में ट्रांसफ़र किया है। तो ये तो हो गई बात कि अपने overdraft के पैसे को कैसे हम यूज करें। अब मान लीजिए आपने overdraft के पैसे को यूज कर लिया और बाद में आपके पास पैसे आ जाते हैं, तो आप चाहें तो आपने अपने overdraft से जो भी पैसा विड्रा किया है उतना पैसा या फिर उससे कम भी पैसा अपने overdraft में डिपॉजिट कर सकते हैं। तो उसे कैसे करना है चलिए देख लेते हैं। इसके लिए बैक करेंगे, फिर से बैक करेंगे और वापस से हम योनो पे में क्लिक करेंगे, फिर से हम बैंक अकाउंट में क्लिक करेंगे। हमारा overdraft अकाउंट और सेविंग अकाउंट दोनों ही ऑन अकाउंट में आते हैं, इसलिए हम ऑन अकाउंट पे क्लिक करेंगे। अभी हमें अपने सेविंग अकाउंट से अपने overdraft अकाउंट में पैसे डिपॉजिट करना है, तो इसलिए हम यहाँ जो पर्सनल लोन लिखा है जो कि overdraft अकाउंट है इसको हम सेलेक्ट करेंगे।
तो देखिए पेइंग टू में ये हमारा overdraft अकाउंट, पेइंग फ्रॉम में हमारा सेविंग अकाउंट शो हो रहा है और सेविंग अकाउंट का बैलेंस यहाँ पे शो हो रहा है। हालांकि मैंने अपने overdraft से अपने सेविंग अकाउंट में एक हज़ार रुपये ट्रांसफ़र किया है और पाँच सौ रुपये पहले का है, यानी टोटल पंद्रह सौ रुपया हमारे overdraft से माइनस है। अभी हम चाहें तो जितना भी पैसा हमने विड्रा किया है उतना पैसा डिपॉजिट कर सकते हैं, लेकिन मान लीजिए आपके पास पूरा पैसा नहीं है तो आप चाहें तो पाँच सौ, हज़ार जो भी आपके पास पैसा है उतना पैसा अपने सेविंग अकाउंट से अपने overdraft अकाउंट में डिपॉजिट कर सकते हैं। चलिए मैं आप लोगों को पाँच सौ रुपये ट्रांसफ़र करके दिखाता हूँ। हालांकि मैं ओडी ट्रांसफ़र लिख रहा हूँ, आप यहाँ पे कोई भी रिमार्क दे सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। नीचे लिखा है नेक्स्ट, तो यहाँ से हम नेक्स्ट कर देंगे। अब यहाँ पे एक बार रिव्यू दिखाया जाएगा। सबसे नीचे लिखा है कन्फर्म, तो हम कन्फर्म पे क्लिक कर देंगे। तो देखिए जैसे हमने कन्फर्म पे क्लिक किया तो यहाँ पे लिखा आ गया transaction is successful, you have paid पाँच सौ रुपया। अब चलिए ओके पे क्लिक करते हैं और वापस से चलते हैं अपने overdraft अकाउंट में और देखते हैं कि जो हमने पाँच सौ रुपये अपने सेविंग अकाउंट से overdraft अकाउंट में डिपॉजिट किया है वो पाँच सौ रुपये डिपॉजिट हुए हैं या फिर नहीं। तो फिर से हम अकाउंट्स में क्लिक करेंगे। यहाँ पे है हमारा overdraft अकाउंट, इसका बैलेंस देखिए पहले से हो रहा था सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये, अभी हो गया है सत्रह हज़ार रुपये, यानी पाँच सौ रुपये इसमें जुड़ गए हैं। और हमारे सेविंग अकाउंट का बैलेंस पहले अट्ठाईस सौ उनचास था, अभी हो गया तेईस सौ उनचास रुपया, यानी यहाँ पर भी पाँच सौ रुपये माइनस हो गए हैं। चलिए overdraft के एरो पे क्लिक करते हैं, यानी तीर पे क्लिक करते हैं। तो देखिए यहाँ पे पाँच सौ रुपये डिपॉजिट हो चुके हैं। अब आप चाहें तो अपने overdraft के ट्रांजैक्शन को यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ से ईमेल पे प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरीके से आप लोग भी अपने मोबाइल के अंदर yono sbi application के ज़रिए अपने FD के against overdraft बना सकते हैं तथा overdraft के पैसे को यूज कर सकते हैं। और जब आपके पास पैसे आ जाए तो जब चाहें तब अपने सेविंग अकाउंट से अपने overdraft अकाउंट में पैसे डिपॉजिट कर सकते हैं। तो उम्मीद है ये video आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और ज्ञान वाली video में, तब तक के लिए thank you दोस्तों।